Hello and welcome to current affairs TV. यह वीडियो samanya gyan ke questions और आंसर्स का पार्ट दो है। अंतिम प्रश्न आपके लिए है, उसका उत्तर कमेंट जरूर करें। Let's start. प्रश्न नंबर 26, वास्को द गामा कहाँ का रहने वाला था? इसका उत्तर है पुर्तगाल का। एक्सप्लेनेशन, वास्को द गामा एक पुर्तगाली खोजकर्ता और समुद्र के रास्ते भारत पहुंचने वाला पहला यूरोपीय था। प्रश्न नंबर 27, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? इसका उत्तर है भगत सिंह ने। एक्सप्लेनेशन, इंकलाब जिंदाबाद हिंदुस्तानी भाषा का नारा है जिसका अर्थ है क्रांति की जय हो। इस नारे को भगत सिंह और उनके क्रांतिकारी साथियों ने दिल्ली की असेंबली में 8 अप्रैल 1929 को एक आवाजी बम फोड़ते वक्त बुलंद किया था। प्रश्न नंबर 28, अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? इसका उत्तर है 10 दिसंबर को। एक्सप्लेनेशन, संयुक्त राष्ट्र संघ की ओर से प्रतिवर्ष 10 दिसंबर को मानव अधिकार दिवस मनाया जाता है। इस दिवस को संयुक्त राष्ट्र महासभा ने 10 दिसंबर 1948 को स्वीकार किया था। प्रश्न नंबर 29, भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? इसका उत्तर है सुचेता कृपलानी। एक्सप्लेनेशन, सुचेता कृपलानी एक भारतीय स्वतंत्रता सेनानी एवं उत्तर प्रदेश की चौथी मुख्यमंत्री थी। इनका कार्यकाल 2 अक्टूबर 1963 से 13 मार्च 1967 तक रहा। ये प्रसिद्ध गांधीवादी नेता आचार्य कृपलानी की पत्नी थी। प्रश्न नंबर 30, दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? इसका उत्तर है गैलीलियो गैलीली ने। एक्सप्लेनेशन, गैलीलियो गैलीली इटली के वैज्ञानिक तथा एक महान आविष्कारक थे। इनका दूरदर्शी के विकास में अतुलनीय सहयोग था। इस महान आविष्कारक का जन्म आधुनिक इटली के पीसा नामक शहर में एक संगीतज्ञ परिवार में हुआ था। प्रश्न नंबर 31, भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? इसका उत्तर है हॉकी। एक्सप्लेनेशन, हॉकी भारत में सबसे पहले कलकत्ता में खेला गया। भारतीय टीम का सर्वप्रथम वहीं संगठन हुआ। 26 मई सन 1928 में भारतीय हॉकी टीम प्रथम बार ओलंपिक खेलों में सम्मिलित हुई और विजय प्राप्त की। प्रश्न नंबर 32, अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी? इसका उत्तर है चाणक्य ने। एक्सप्लेनेशन, चाणक्य पंडित चंद्रगुप्त मौर्य के महामंत्री और तक्षशिला विश्वविद्यालय के आचार्य थे।
ये कौटिल्य नाम से भी विख्यात हैं। उन्होंने नंदवंश का नाश करके चंद्रगुप्त मौर्य को राजा बनाया। उनके द्वारा रचित अर्थशास्त्र नामक ग्रंथ राजनीति, अर्थनीति, कृषि, समाजनीति आदि का महान ग्रंथ है। प्रश्न नंबर तैंतीस, गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? इसका उत्तर है सिद्धार्थ गौतम। प्रश्न नंबर चौंतीस, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? इसका उत्तर है विटामिन ए की कमी से। एक्सप्लेनेशन, विटामिन ए दो फॉर्म में पाए जाते हैं, रेटिनॉल और कैरोटीन। यह विटामिन शरीर में अनेक अंगों जैसे आंख, त्वचा, बाल, नाखून, ग्रंथि, दांत, मसूड़ा और हड्डी को सामान्य रूप में बनाए रखने में मदद करता है। प्रश्न नंबर पैंतीस, गिद्दा और भांगड़ा किस राज्य के लोक नृत्य हैं? इसका उत्तर है पंजाब के। एक्सप्लेनेशन, पंजाब उत्तर पश्चिम भारत का एक राज्य है। इसके उत्तर में जम्मू कश्मीर, उत्तर पूर्व में हिमाचल प्रदेश, दक्षिण और दक्षिण पूर्व में हरियाणा, दक्षिण पूर्व में केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ और दक्षिण पश्चिम में राजस्थान राज्य हैं। केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ पंजाब की राजधानी है, जो कि हरियाणा राज्य की भी राजधानी है। प्रश्न नंबर छत्तीस, भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? इसका उत्तर है रजिया सुल्तान। एक्सप्लेनेशन, रजिया सुल्तान या रजिया सुल्ताना दिल्ली सल्तनत की सुल्तान थी। उसने 1236 ईस्वी से 1240 ईस्वी तक दिल्ली सल्तनत पर शासन किया। रजिया पर्दा प्रथा त्याग कर पुरुषों की तरह खुले मुंह राज दरबार में जाती थी। यह इल्तुतमिश की पुत्री थी। रजिया सुल्ताना मुस्लिम एवं तुर्की इतिहास की पहली महिला शासक थी। प्रश्न नंबर सैंतीस, भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? इसका उत्तर है बाघ। एक्सप्लेनेशन, बाघ जंगल में रहने वाला मांसाहारी स्तनपायी पशु है। यह अपनी प्रजाति में सबसे बड़ा और ताकतवर पशु है। यह भारत, नेपाल, भूटान, कोरिया, अफगानिस्तान और इंडोनेशिया में अधिक संख्या में पाया जाता है। बाघ तेरह फीट लंबा और 300 किलो वजनी हो सकता है। बाघ का वैज्ञानिक नाम पेंथेरा टिग्रिस है। प्रश्न नंबर अड़तीस, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? इसका उत्तर है गंगा डॉल्फिन। एक्सप्लेनेशन, गंगा नदी डॉल्फिन और सिंधु नदी डॉल्फिन मीठे पानी की डॉल्फिन की दो प्रजातियां हैं। ये भारत, बांग्लादेश, नेपाल तथा पाकिस्तान में पाई जाती हैं। केंद्र सरकार ने 5 अक्टूबर 2009 को गंगा डॉल्फिन को भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव घोषित किया था। प्रश्न नंबर उनतालीस, भारत का राष्ट्रीय पुष्प कौन सा है? इसका उत्तर है कमल। एक्सप्लेनेशन, कमल वानस्पतिक नाम निलंबियन न्यूसिफेरा वनस्पति जगत का एक पौधा है। यह भारत का राष्ट्रीय पुष्प है।
संस्कृत में इसके नाम है कमल, पद्म, पंकज आदि। प्रश्न नंबर 40, भारत का राष्ट्रगान किसने लिखा? इसका उत्तर है रविंद्रनाथ टैगोर ने। एक्सप्लेनेशन रविंद्रनाथ टैगोर विश्वविख्यात कवि, साहित्यकार, दार्शनिक, भारतीय साहित्य के नोबेल पुरस्कार विजेता और एशिया के प्रथम नोबेल पुरस्कार सम्मानित व्यक्ति थे। वे एकमात्र ऐसे कवि थे जिनकी दो रचनाएं दो देशों का राष्ट्रगान बनी, भारत का राष्ट्रगान जन गण मन और बांग्लादेश का राष्ट्रगान आमार सोनार बांग्ला गुरुदेव की ही रचनाएं हैं। प्रश्न नंबर 41, किस विटामिन की कमी से खून का रुकाव बंद नहीं होता? इसका उत्तर है विटामिन के की कमी से। एक्सप्लेनेशन विटामिन के वसा में घुलनशील विटामिन है तथा रक्त का थक्का जमाने के लिए अत्यावश्यक होता है। रक्त का थक्का बनना मनुष्य के शरीर की एक विशिष्ट क्रिया है। प्रश्न नंबर 42, संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित किया गया? इसका उत्तर है अनुच्छेद 343 द्वारा। एक्सप्लेनेशन संविधान सभा ने लंबी चर्चा के बाद 14 सितंबर सन उन्नीस सौ उनचास को हिंदी को भारत की राजभाषा स्वीकारा। इसकी स्मृति को ताजा रखने के लिए 14 सितंबर का दिन प्रतिवर्ष हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। संविधान की धारा 343 के अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी होगी। संघ के शासकीय प्रयोजनों के लिए प्रयोग होने वाले अंकों का रूप भारतीय अंकों का अंतर्राष्ट्रीय रूप होगा। प्रश्न नंबर 43, ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों बाद होता है? इसका उत्तर है 4 वर्षों बाद। एक्सप्लेनेशन आधुनिक ओलंपिक खेल या ओलंपिक गर्मियों और सर्दियों के खेल प्रतियोगिताओं की विशेषता वाले अंतर्राष्ट्रीय खेल कार्यक्रम हैं। बैरन पियरे डी कुबर्टिन ने एक हजार आठ सौ चौरानवे में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति की स्थापना की, जिसने एक हजार आठ सौ छियानवे में ग्रीस यानी यूनान की राजधानी एथेंस में पहले आधुनिक खेलों का नेतृत्व किया। ओलंपिया पर्वत पर खेले जाने के कारण इसका नाम ओलंपिक पड़ा। प्रश्न नंबर 44, प्रसिद्ध शीतला माता मंदिर कहाँ स्थित है? इसका उत्तर है गुरुग्राम या पुराना नाम गुड़गांव में। प्रश्न नंबर 45, सिख धर्म का संस्थापक किस सिख गुरु को माना जाता है? इसका उत्तर है गुरु नानक। एक्सप्लेनेशन नानक सिखों के प्रथम गुरु हैं। इनके अनुयायी इन्हें नानक, नानक देव जी, बाबा नानक और नानक शाह नामों से संबोधित करते हैं। इनका जन्म रावी नदी के किनारे स्थित तलवंडी नामक गांव में कार्तिकी पूर्णिमा को एक खत्री कुल में हुआ था। तलवंडी पाकिस्तान में पंजाब प्रांत का एक शहर है। तलवंडी का नाम आगे चलकर नानक के नाम पर ननकाना पड़ गया। प्रश्न नंबर 46, लौह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है?
इसका उत्तर है सरदार पटेल को। एक्सप्लेनेशन पटेल का जन्म नडियाद, गुजरात में हुआ था। वे झवेर भाई पटेल एवं लाडबा देवी की चौथी संतान थे। उनकी शिक्षा मुख्यतः स्वाध्याय से ही हुई। लंदन जाकर उन्होंने बैरिस्टर की पढ़ाई की और वापस आकर अहमदाबाद में वकालत करने लगे। महात्मा गांधी के विचारों से प्रेरित होकर उन्होंने भारत के स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लिया। प्रश्न नंबर सैंतालीस, दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का क्या नाम है? इसका उत्तर है विजय घाट। प्रश्न नंबर 48, भारत में पहली रेल कहां से कहां तक चली? इसका उत्तर है मुंबई से ठाणे तक। एक्सप्लेनेशन देश में पहली रेल 16 अप्रैल 1853 को बंबई के बोरी बंदर स्टेशन, जो कि अब छत्रपति शिवाजी टर्मिनल है, से ठाणे के बीच चलाई गई थी, जो कि 34 किलोमीटर की दूरी थी। ठाणे महाराष्ट्र का एक शहर है। ठाणे मुंबई के उत्तरी छोर पर तथा भूतपूर्व थाना दक्षिण पश्चिम भारत के महाराष्ट्र राज्य के उल्हास नदी के मुहाने पर मुंबई के पूर्वोत्तर में स्थित है। प्रश्न नंबर 49, संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई? इसका उत्तर है 24 अक्टूबर 1945 को। एक्सप्लेनेशन यूनाइटेड नेशंस एक अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जिसके उद्देश्य में उल्लेख है कि यह अंतर्राष्ट्रीय कानून को सुविधाजनक बनाने के सहयोग, अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा, आर्थिक विकास, सामाजिक प्रगति, मानव अधिकार और विश्व शांति के लिए कार्यरत है। संयुक्त राष्ट्र की स्थापना 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र अधिकार पत्र पर 50 देशों के हस्ताक्षर होने के साथ हुई। प्रश्न नंबर 50, आपके लिए इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में दे। भारत में रेल का आरंभ किस सन में हुआ? ऑप्शन ए 1947 में, ऑप्शन बी 1953 में, ऑप्शन सी 1847 में, ऑप्शन डी 1853 में।
Thank you. Have a nice day.